आज 18 दिसंबर 2022 अव्यक्त बाप दादा के रिवाइज्ड कोर्स है 18 फेब 93। 18 फरवरी को 93 को शिव जयंती थी, शिवरात्रि का त्योहार था, उत्सव था। तो बाबा ने उस दिन के महावाक्य किस लिए उचारे हैं? क्योंकि बाबा ने पिछली बार भी कहा था कि शिवरात्रि आ रही है, अभी डेढ़ दो महीने के बाद शिवरात्रि आ रही है, तो उसके लिए तैयारियां कैसे करनी है। तो तैयारियां अभी से बाबा तैयारियां करा रहे हैं। तो आज भी बाबा ने शिवरात्रि की ही तैयारियां कराई हैं कि शिवरात्रि जब मनानी है इस बारी बहुत धूमधाम से मनानी है, दुनिया को पता लगे कि हम सबके बाप का जन्मदिन है। तो उसके लिए ही बाबा ने आज टाइटल ही दिया है कि ब्राह्मण जीवन। हमारा ब्राह्मण जीवन है, ब्राह्मण नहीं खाली हम एक दिन के दो दिन के ब्राह्मण नहीं है, ब्राह्मण जीवन, हमारा कल्चर ही ब्राह्मण है, लाइफस्टाइल ही ब्राह्मण वाला है। तो ब्राह्मण जीवन का श्वास क्या है? श्वास हमारा सदा उमंग और उत्साह, सदा उमंग और उत्साह। जैसे दुनिया में श्वास ना आए तो गया, तो आज भी बाबा ने बताया कि दुनिया में अगर श्वास नहीं आ रहा फिर तो गया। श्वास भी अगर फ्लक्चुएशन हो रही है, कम है ज़्यादा है, वो भी कितना रिस्की है। यानी ब्लड प्रेशर हाई हो जाए तब भी खतरा, लो हो जाए तो भी खतरा। ऐसे यहाँ ब्राह्मण जीवन का भी उमंग उत्साह अगर बहुत ज़्यादा हो जाए, गुब्बारे की तरह बन जाए, अगले दिन पंचर हो जाए, कोई फ़ायदा नहीं। बिल्कुल दिल शिकस्त हो जाए तब भी कोई फ़ायदा नहीं। कांस्टेंट चलना चाहिए, निरंतर चलना चाहिए और सदा उमंग भी हो, उत्साह भी हो रोज। तभी बाबा एक दिन भी छुट्टी नहीं करते मुरली की। पता है एक बच्चा अगर एक दिन भी छुट्टी कर लेगा मुरली की, वो बहुत नीचे आ जाएगा, उमंग उत्साह खत्म हो जाएगा। एक दिन भी छुट्टी नहीं। इसलिए सदा उमंग भी, उत्साह भी, ज्ञान भी और योग भी हमारा ब्राह्मण जीवन का श्वास है।
तो बाबा ने कहा शिव जयंती को हो या शिवरात्रि को हो, है तो त्रिमूर्ति का। त्रिमूर्ति शब्द से सिद्ध क्या होता है कि बाबा त्रिमूर्ति शिव है। खाली शिव बोलने से क्लियर नहीं होता है, त्रिमूर्ति शिव है, यानी ब्रह्मा द्वारा क्या करते हैं ये हमको क्लियर पता है। तो बाबा ने कहा दुनिया में भी शिव जयंती पर क्या करते हैं, तीन चीजें बाबा ने कहा करते हैं। एक तो व्रत रखते हैं, दूसरा दूसरा खान पान की परहेज रखते हैं। व्रत किसे रखते हैं कि आज ये नहीं खाना, ये नहीं खाना। और दूसरा पवित्रता का व्रत रखते हैं। और तीसरा ना दुख देना है किसी को, ना धोखा देना, एक दिन के लिए करते हैं। हम व्रत नहीं रखते, क्यों? क्योंकि वो एक दिन के लिए मनाते हैं। हमारा त्योहार मनाना माना ऐसा बनना, हम ऐसा बन ही जाते हैं, इसलिए हम व्रत नहीं रखते हैं। हमारा सदा का व्रत है, जब तक ब्राह्मण जीवन है सदा हमारे तीनों व्रत है। कौन से? कि सदा पवित्रता, सदा बाहर का खान पान नहीं खाना, सदा किसी को दुख नहीं देना और किसी को धोखा नहीं देना। इसलिए एक एक दिन व्रत करने की जरूरत नहीं है, परमानेंट ही ब्राह्मण जीवन का कल्चर ही बन गया। तो इस रहस्य को बाबा ने कहा जानना है, ठीक है। फिर बाबा ने कहा दुनिया क्या करती है त्योहार मनाने के लिए? हम तो मधुबन जाएंगे, और दुनिया क्या करती है? सागर के किनारे जाएगी या किसी बगीचे में जाके त्योहार मनाएगी या किसी क्लब में जाएंगे। तो बाबा ने कहा हमारा सागर का किनारा, शिव बाबा ज्ञान का सागर आ गया, उसका किनारा भी है। सुंदर बगीचा बना रहे हैं, वो भी यहाँ पर ही है। और क्लब मीन्स जहाँ पर गैदरिंग सबकी हो रही है, और गैदरिंग भी है तो क्लब भी हो गया। कितना सुंदर ढंग से बाबा ने बताया। तो इस हिसाब से हमने जन्मदिन मनाना है बाबा का। तीनों व्रत हमने परमानेंट कर लिए हैं, चेक करना अपने है। और फिर दुनिया में उस दिन व्रत रखते हैं ब्रह्मचर्यता का भी। बाबा ने कहा ब्रह्मचर्य तो हमारी खाली ब्रह्मचर्य ही नहीं, हमारा तो पांचों विकारों का व्रत है।
वो तो सिर्फ ब्रह्मचर्य मानी काम महाशत्रु पर विजय पाते हैं, हम तो पांचों पर। पर के फिर बाबा ने बोला कई बच्चे क्रोध तो करते नहीं है, पर उसके बाल बच्चों थोड़े बाल बच्चे अच्छे रहते हैं ना, तो उसको कर लेते हैं, कभी रोब दिखा दिया, कभी आंख दिखा दी, वो भी करते हैं। और बाबा ने कहा वो भी नहीं करना है, वो भी माफ़, वो भी छोड़ दिया, आज तक जो किया है वो माफ़ कर दिया, आगे से नहीं करना, ठीक है ना। तो शिवरात्रि का शिव जयंती तो हो गई, शिव का जन्म। शिवरात्रि का अर्थ क्या है? रात्रि में कलयुगी रात की अंधकार को मिटाए प्रकाश लाने वाली रात्रि, कलयुग से सतयुग लाने वाली रात्रि को कहेंगे शिवरात्रि, ठीक है। तो संपूर्ण पवित्रता चाहिए हमारे को, पूरी रोशनी चाहिए, पूरा अंधकार खत्म हो जाना चाहिए। तो फिर बाबा ने कहा कि प्रतिज्ञा तो करते हैं, फिर प्रतिज्ञा में क्या होता है? तो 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 बाबा ने कहा होता है तोता बन जाते हैं, है ना। प्रतिज्ञा हमारी बार बार फेल हो जाती है, ऐसा वैसा करते करते। फिर बाबा को बोलते बाबा हमने तो लेटर लिखी है, दिखाएं आपको, हमने प्रतिज्ञा की है। बाबा कहते ऐसे लेटर मेरे पास ढेर पड़ी है आपकी, खोलूँ तुम्हारी प्रतिज्ञाएं। फिर बाबा ने लास्ट में बताया कि आपकी प्रतिज्ञा कमज़ोर क्यों होती है। बाबा ने कहा वो एक ही शब्द है जो भिन्न भिन्न रॉयल रूप में आपको कमज़ोर कर देता है। क्या है वो? बॉडी कॉन्शियस का मैं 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 मेरा मैं मेरा मेरा आइडिया, मैंने बोला, मैं नहीं करता, ऐसे जो, जो करते हैं, ये बाबा ने कहा आपको गिराता है। इसी करके प्रॉब्लम आती है कि मैं इतना सहन नहीं कर सकता, मैं इतना डाउन टू अर्थ रह करके काम नहीं कर सकता, ठीक है ना। ऐसे ऐसे जब कहते हैं, ये आपको बाबा ने कहा गिराता है, यही आपको कमज़ोर करता है। और ये मैं मैं को ख़त्म करना है इस वास्तव में, पर दुनिया ने इस मैं मैं को समझा नहीं बॉडी कॉन्शियस के। उन्होंने मैं मैं बकरा करता है, उन्होंने बकरे को ही काट के काट दिया कि चलो इसकी मैं मैं ख़त्म कर दें। तो मैं मैं अपनी ख़त्म करनी है। तो फिर लास्ट में बाबा ने बोला कि बच्चों को बाबा से प्यार है कितना? पचास परसेंट, पचहत्तर परसेंट? बाबा कहते नहीं, हंड्रेड परसेंट से भी बच्चों को प्यार है, बाबा से प्यार है। तो बाबा ने कहा प्यार है बाबा से, हंड्रेड परसेंट से ऊपर प्यार है, तो प्यार में तो कोई भी चीज़ त्याग करना मुश्किल है, कोई कोई मुश्किल तो नहीं है ना। इस बारी बाबा ने कहा फिर ये पेपर आएगा, ठीक है। तो आपने सिर्फ क्या करना है, देखना है कि मेरी प्रतिज्ञा पावरफुल है कि परीक्षा पावरफुल है, बस।
मेरी परीक्षा मेरी प्रतिज्ञा को कमजोर ना कर दे, बस इतना ही काम करना है। ठीक है। तो फिर बाबा ने कहा, विदेशियों को भी बोला, हर एक भिन्न भिन्न कल्चर से आए हैं, हर एक का कल्चर अपना अपना है, सिस्टम अपना अपना है, है ना। भारतीयों का भी अलग अलग स्टेट्स है, अलग अलग कल्चर है, सिस्टम है, पर सबने, बाबा ने कहा, सब भिन्नता होते भी सबने एकता बनाई है, एक कल्चर बनाया है। कौन सा कल्चर हमारा? सिर्फ ब्राह्मण कल्चर। ठीक है, तो हमें ब्राह्मण कल्चर जो है वही चाहिए। ब्राह्मण कल्चर क्या है? संपूर्ण पवित्रता। टच तो क्या, संकल्प स्वप्न में भी कोई किसी के लिए नेगेटिविटी ना हो, ये हमारा ब्राह्मण कल्चर है। ऐसा कल्चर होना चाहिए। ठीक है, तो फिर लास्ट में बाबा ने वरदान ने बोला कि आप कौन हो? सबसे बड़े धनवान, संपत्तिवान, आपसे ज़्यादा कोई है ही नहीं संपत्तिवान। क्यों? क्योंकि आपको खजाने मिले हैं। कौन से? ज्ञान के, गुणों के, शक्तियों के। तो उससे आपने संपन्न, भरपूर और संतुष्टता का अनुभव करना है। कर लिया अनुभव, संपन्न बन गए। बाप समान संपन्न बनना है, यानी बाप समान क्या बनना है? सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण बनना है। ये अनुभव करना है आपने, तब आप कहलाओगे संपत्तिवान। ठीक है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? स्लोगन में बाबा ने बताया, मोहब्बत में सदा लव लीन रहो, लव में लीन हो जाओ बाबा के, तो मेहनत का अनुभव नहीं होगा। अदरवाइज मेहनत करते हैं मुश्किल हो जाती है। सिर्फ बाप के लव में जैसे कि लीन हो गए, ये अनुभव करो। ठीक है, ओम शांति। अभी सुनेंगे हम विस्तार से। ब्राह्मण जीवन का श्वास क्या है? सदा उमंग और उत्साह। उमंग और उत्साह किससे आता है? ज्ञान योग से। बस, और भी किससे आता है? सदा उमंग उत्साह में मेरे सातों गुणों का फ्लो एक जैसा रहे, यह है सदा उमंग उत्साह का रिजल्ट। ठीक है, तो आज, तो आज त्रिमूर्ति शिव बाप सर्व बच्चों को विशेष त्रि संबंध से देख रहे हैं, तीनों संबंध से देख रहे हैं। सबसे पहला प्यारा संबंध है सर्व प्राप्तियों के मालिक वारिस हो। बाबा के बच्चे हैं ना, वारिस हो, सारी प्रॉपर्टी बाबा की, आप हकदार हो। फिर वारिस के साथ ईश्वरीय विद्यार्थी हो और साथ साथ हर कदम में फॉलो करने वाले सतगुरु के प्यारे हो। बाप, टीचर, सतगुरु। तो त्रिमूर्ति शिव बाप बच्चों के भी ये तीन संबंध विशेष रूप में देख रहे हैं। वैसे तो सर्व संबंध निभाने की अनुभवी आत्माएं हो। बाबा के बच्चे बाबा से सारे संबंध निभाते हैं। अगर एक भी संबंध बाबा से नहीं निभाया, इस दुनिया में किसी से रखा हुआ है, वहीं से पेपर आएंगे, वहीं से माया आएगी। अगर माया बहुत आ रही है तो समझ लो हमने वो लौकिक से कहीं रिलेशन बना के रखा हुआ है, रिश्ता बना के रखा है, वो बाबा से नहीं बनाया। वो संबंध बाबा से बना लो, माया आनी बंद हो जाएगी। पता ना सबको ये एक एक संबंध बाबा से बनाना है। तो आज तो बाबा तीन संबंध देख रहे हैं, बाप, टीचर और सतगुरु का। वैसे तो सर्व संबंध निभाने की अनुभवी आत्माएं हो, लेकिन आज विशेष तीन संबंध देख रहे हैं। ये तीन संबंध सभी को प्यारे हैं। तो आज तो आज विशेष त्रिमूर्ति शिव जयंती मनाने के उमंग से सभी भाग भाग कर पहुंच गए हैं। बाप को मुबारक देने आए हो वह बाप से मुबारक लेने आए हो? क्या करने आए हैं? बाबा ने कहा दोनों काम करने आए हो। जब नाम ही है शिव जयंती व शिवरात्रि, तो त्रिमूर्ति क्या सिद्ध करता है? प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा क्या करते हैं? क्या करते हैं ब्रह्मा द्वारा? आप ब्राह्मणों की स्थापना, आप ब्राह्मणों की रचना रचते हैं ना।
उन्हों की फिर ब्राह्मण बच्चे रख दिए, उन्हों की ही फिर पालना होती है। कैसे बाबा पालता है एक एक बच्चे को। तो त्रिमूर्ति शब्द सिद्ध करता है कि बाप के साथ साथ क्या सिद्ध करता है त्रिमूर्ति शब्द? बाप के साथ साथ आप ब्राह्मण बच्चे भी साथ हैं। बाबा अकेला नहीं है, हम बच्चे भी साथ हैं। अकेला बाप करेगा क्या? इसीलिए बाप की जयंती सो आप ब्राह्मण बच्चों की भी जयंती। शिव जयंती वाले दिन बाप का जन्म भी, बच्चों का जन्म भी। क्यों? क्या समझाया बाबा ने? अकेला बाबा क्या करेगा? इसलिए हम सब मिलके बाबा के मददगार बनते हैं ना, तो सभी की जयंती है। तो बाप बच्चों को इस अलौकिक दिव्य जन्म की व इस डायमंड जयंती की पद्मा पदम गुना मुबारक दे रहे हैं, क्योंकि आप सबके <coughs> मुबारक के पत्र कार्ड बाबा के पास पहुंच ही गए। सबने लिखते हैं ना, ईमेल करते हैं, कुछ कार्ड भेजते हैं, बाबा सब बाबा के पास पहुंच गए। और अभी भी, अभी भी कई बच्चे दिल से मुबारक के गीत गा रहे हैं, चाहे दूर है चाहे सम्मुख बैठे हैं, दूर वाले के भी मुबारक के गीत बाबा कहता कानों में सुनाई दे रहे हैं। तो रिटर्न में बाप दादा भी देश विदेश के सर्व बच्चों को पदम पदम बधाइयाँ दे रहे हैं। आप बाबा को याद तो करो, साथ ही रिटर्न आए थे उसकी। अब ये तो सभी बच्चे जानते ही हो कि ब्राह्मण जीवन में कोई भी उत्सव मनाना अर्थात कोई भी उत्सव मनाना अर्थात सदा उमंग उत्साह भरी जीवन बनाना। तो ब्राह्मणों की अलौकिक, एक तो लौकिक डिक्शनरी होती है, ब्राह्मणों की बाबा की अलौकिक डिक्शनरी है, है ना, अपनी बाबा की डिक्शनरी है ना। तो ब्राह्मणों की अलौकिक डिक्शनरी में मनाने का अर्थ है बनना। किसी डिक्शनरी में ऐसा नहीं लिखा होता, हमारी डिक्शनरी में क्या है, उत्सव मनाना माना वैसा बनना। तो सिर्फ आज उत्सव मनाएंगे वह सदा उत्साह भरी जीवन बनाएंगे। क्या बनाएंगे? एक दिन का त्योहार बनाना है कि सदा का? जैसे फिर बाबा ने एग्जाम्पल दिया, जैसे इस स्थूल शरीर में श्वास है तो जीवन है, जान है तो जहान है। अगर श्वास खत्म हो गया तो जीवन क्या होगी? खत्म। ऐसे ब्राह्मण जीवन का श्वास है सदा सदा उमंग और उत्साह। कहां से मिलता है उमंग उत्साह? ज्ञान योग से। तो ब्राह्मण जीवन में हर सेकंड कितनी बाबा इंपॉर्टेंट है। ब्राह्मण जीवन में हर सेकंड उमंग उत्साह नहीं तो ब्राह्मण जीवन नहीं है। श्वास की गति भी नॉर्मल सामान्य होनी चाहिए। अगर श्वास की गति बहुत तेज हो जाए तो भी जीवन यथार्थ नहीं, और स्लो हो जाए तो भी यथार्थ जीवन नहीं कही जाएगी। यानी हाई प्रेशर हो जाए या लो प्रेशर हो जाता है ना, लोगों को ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है कि लो हो जाता है, तो इसको नॉर्मल जीवन तो नहीं कहा जाता। तो यहां भी चेक करो कि मुझ कि मुझ पर्सनल, एक एक पर्सनली बात करो सारे, कि मुझ ब्राह्मण जीवन के उमंग उत्साह की गति नॉर्मल है या कभी बहुत फास्ट कभी बहुत स्लो हो जाती है। एक रस रहती है, एक रस होना चाहिए ना, स्टेबल स्टेबल होनी चाहिए ना। कभी बहुत कभी कम, ये तो अच्छा नहीं है ना। इसीलिए संगम युग, कहाँ बैठे हो आप? कलयुग में नहीं हो, सतयुग में नहीं हो, संगम युग पर हो। तो कितनी इंपॉर्टेंस है। इसलिए संगम युग की हर घड़ी उत्सव है, सेरेमनी है। ये तो विशेष मनोरंजन के लिए मनाते हैं, क्योंकि ब्राह्मण जीवन में और कहाँ जाकर मनोरंजन मनाएंगे।
यहाँ ही मनाएंगे ना, सब भागे भागे, शिव जयंती होती है, भागे भागे वहाँ जाते हैं, मधुबन जाते हैं, वहाँ पर गैदरिंग भी होती है, है ना, गेट टुगेदर भी होता है, सब कुछ होता है ना वहाँ पर, तभी तो भागे भागे जाते हैं। बाबा कहते हैं यहाँ ही तो मनाएंगे ना, कहीं विशेष सागर के किनारे पर, कहीं बीच में जाओ, या बगीचे में, या क्लब में तो नहीं जाएंगे ना। जब बाबा के अब तो नहीं क्लब में जाएंगे कहीं, यहाँ ही मधुबन में ही सागर का किनारा भी है, शिव बाबा ज्ञान का सागर आ गए, बगीचा भी है, तो क्लब भी है, इतने सारे ब्राह्मण इकट्ठे हो गए। तो ये ब्राह्मण क्लब अच्छी है ना, ब्राह्मणों की क्लब अच्छी है ना। तो ब्राह्मण जीवन का श्वास है, क्या श्वास है? उमंग, उत्साह। अरे बाबा सारा जोर पे दे रहे हैं। क्या हमारा श्वास है? श्वास है। अगर हम एक दिन भी मुरली नहीं सुन रहे, योग नहीं कर रहे हैं, आज सुनो, श्वास हमारा कम ज़्यादा हो रहा है। कितनी इंपॉर्टेंस है। श्वास की गति ठीक है ना? पूछ रहे बाबा कि कभी नीचे ऊपर हो जाती है। बाप दादा हर एक बच्चे को चेक करते रहते हैं, हर एक बच्चे को चेक करते रहते हैं। ये कान में लगाकर चेक नहीं करना पड़ता, डॉक्टर तो कान में लगाएंगे तब चेक करेंगे। आजकल तो साइंस ने भी सब ऑटोमेटिक निकाले ही हैं। तो, तो शिव जयंती व शिवरात्रि दोनों के रहस्य को अच्छी तरह से जान गए हो ना। शिव का जन्म और शिवरात्रि क्यों कहते हैं, दोनों ही रहस्य स्वयं भी जान गए हो और दूसरों को भी स्पष्ट सुना सकते हैं। क्यों? क्योंकि बाप की जयंती के साथ आपकी भी जयंती है, आपका भी जन्म है। मतलब अपना बर्थडे यानी अपना जन्मदिन का रहस्य तो <clears throat> सुना सकते हो ना। अब यादगार इस समय हम मना रहे हैं प्रैक्टिकल में बाबा के साथ जन्म, और भक्ति मार्ग क्या है जो हम अभी करेंगे उसका पूरा यादगार है। तो यादगार तो भगत लोग भी बड़ी भावना से मनाते ही हैं, लेकिन, लेकिन अंतर, अंतर क्या है?
भक्तों में और हमारे में। <clears throat> लेकिन अंतर ये है कि वो शिवरात्रि पर हर साल व्रत रखते हैं और आप तो क्या करते शिवरात्रि पर? आप तो पिकनिक करते हो। नहीं, शिवरात्रि पर पिकनिक करते हो। मुझे देख लो कितना वैरायटी प्रकार का ब्रह्म भोजन बनता है, वैरायटी प्रकार का खाना बनता है पर। क्यों? क्योंकि आप सबने जन्मते ही, बाबा का बनते ही सदा काल के लिए, अर्थात संपूर्ण ब्राह्मण जीवन के लिए एक ही बार व्रत धारण कर लिया। <clears throat> इसीलिए हमें बार बार व्रत नहीं करना पड़ता। और भक्तों को, दुनिया वालों को हर साल व्रत रखना पड़ता है। आप सभी ब्राह्मण आत्माओं ने जन्म लेते ही ये व्रत ले लिया कि हम क्या व्रत लिया? क्या व्रत है हमारा हमेशा के लिए? कि हम सदा बाप समान संपन्न और संपूर्ण रहेंगे। ये व्रत है ना हमारा कि बाबा हम आपके समान सदा सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी रहेंगे। ये पक्का व्रत लिया है या थोड़ा कच्चा है? पूछ रहे बाबा, पक्का कि कच्चा थोड़ा सा? जब आत्मा और परमात्मा, जब आत्मा और परम आत्मा का संबंध अविनाशी है तो व्रत भी तो अविनाशी है ना। दुनिया वाले सिर्फ खान पान का व्रत रखते हैं, इससे भी क्या सिद्ध होता है? उस दिन खान पान का व्रत रखते हैं, क्या सिद्ध होता है? अपने ब्राह्मण जीवन में सदा के लिए खान पान का भी व्रत लिया है ना। सदा के लिए लिया कि नहीं लिया? कि ये फ्री है, खाना पीना जो भी चाहे खा लो। ऐसा तो नहीं कि ब्राह्मण बाबा के बच्चे बन करके कि जब जो मर्जी खा पी लो। यानी पक्का व्रत है, वह कभी कभी थक जाओ तो व्रत तोड़ दो। कभी टाइम नहीं मिलता, बड़े बिजी हैं तो क्या बनाए, कुछ भी मंगा कर खाई लेवे, ऐसा नहीं करते। वैसे तो ठीक है, बाहर का खाते नहीं है, बिजी बड़े थे, टाइम ही नहीं था, बाहर जाना था, चलो कुछ तो आज खा लेते बाहर का, ऐसा नहीं करते।
लेकिन बाबा ने कहा थोड़ा थोड़ा ढीला करते हो, पूछ रहे बाबा थोड़ा थोड़ा ढीला करते हो, देखो देखो आपके भगत व्रत रख रहे हैं, चाहे साल में एक बार भी रखते हैं, लेकिन मर्यादाओं, मर्यादा का वो पालन तो कर रहे हैं ना। चाहे एक दिन साल में रखे, मर्यादाओं का पालन तो कर रहे हैं ना। तो जब आपके ही भगत किसकी पूजा कर रहे हैं, वो मंदिर में किसकी पूजा कर रहे हैं? आप ही की कर रहे हैं, आपका यादगार है मंदिर में। तो जब आपके भगत व्रत में पक्के हैं तो आप तो कितने पक्के हो, तो आप कितने पक्के हो? फिर बाबा ने पूछा पक्के हो? कभी-कभी थोड़ा ढीला कर देते हो, चलो कल भोग लगा लेंगे, आज नहीं लगाते। ये भी आप ब्राह्मण आत्माओं की जीवन के बेहद के व्रत के यादगार बने हुए हैं। इस समय हमने खान पान बिल्कुल बाहर का नहीं खाते हैं, पूरा आजीवन जब से बाबा के बनते पूरा हमेशा व्रत रखते हैं कि कभी बाहर का नहीं खाना है। तो हमारा यादगार हमेशा तो रख नहीं सकते हो, साल में एक दिन कर लेते हैं व्रत। तो सुना सुना सबने? तो विशेष इस दिन पवित्रता का भी व्रत रखते हैं, एक खान पान का और पवित्रता का भी व्रत रखते हैं। जो अच्छे भगत हैं वो उस दिन पवित्र भी रहते हैं। एक पवित्रता का व्रत रखते, दूसरा खान पान का व्रत रखते, तीसरा सारा दिन किसी को भी किसी प्रकार का दुख या धोखा नहीं देंगे, ये भी व्रत रखते हैं। लेकिन आप, लेकिन आप, लेकिन आपका इस ब्राह्मण जीवन का व्रत बेहद का है, उन्हों का हद का है, यानी उन्हों का एक दिन का है। अपवित्रता का व्रत तो ब्राह्मण जन्म से ही धारण कर लिया है ना। अगर पवित्रता का व्रत धारण नहीं किया है, इसका मतलब ब्राह्मण तो बने नहीं, अभी भी शूद्र है।
तो शुद्ध से ब्राह्मण बन गए, यानी पवित्रता का व्रत पक्का रख लिया। सिर्फ ब्रह्मचर्य नहीं, सिर्फ ब्रह्मचर्य ही नहीं, लेकिन पांचों ही विकारों पर विजय हो, इसको कहते हैं पवित्रता का व्रत। तो सोचो, तो सोचो कि पवित्रता के व्रत में कहाँ तक सफल हुए हैं। जैसे ब्रह्मचर्य, अर्थात क्या होती है ब्रह्मचर्य? काम महाशत्रु को जीतने के लिए विशेष अटेंशन में रहते हो ना, पूरा अलर्ट रहते, काम विकार में न चल जाए, एक बार भी विकार में गए तो सत्य की सीट खत्म, इतना अटेंशन है ना सबको। ऐसे ही और भी चार साथी जो काम महाशत्रु के हैं, उनका भी इतना ही अटेंशन रहता है कि उसके लिए छुट्टी है, या थोड़ा थोड़ा क्रोध भल कर लो, छुट्टी है, छुट्टी है नहीं, लेकिन अपने आप को छुट्टी दे देते हो। बाबा की तरफ छुट्टी तो नहीं है कि गुस्सा कर लो, पर अपने को थोड़ी थोड़ी छुट्टी दे देते हैं। तो देखा गया कि क्रोध के बाल बच्चे जो हैं उनको छुट्टी दे दी, आंख दिखा दी है ना, थोड़ा रोब कर दिया, उनको बाबा कहते छुट्टी दे दी है। अरे क्रोध, क्रोध महाभूत को तो भगाया है, लेकिन उसके जो बाल बच्चे हैं, छोटे बच्चे तो अच्छे लगते हैं सबको, उनके जो बाल बच्चे हैं उनसे थोड़ी प्रीत अभी भी रखी है। जैसे छोटे बच्चे अच्छे लगते ही है ना, तो ये क्रोध के छोटे बच्चे कभी-कभी प्यारे लगते ही है। व्रत, व्रत अर्थात संपूर्ण पवित्रता का व्रत। अब कई बच्चे बहुत अच्छी अच्छी बातें सुनाते, बाबा आपकी पोल खोल रहा, ध्यान से सुनना। क्या बोलते हैं बच्चे? बहुत अच्छी अच्छी बातें सुनाते हैं। कैसे? कहते हैं बाबा क्रोध आया नहीं, लेकिन क्रोध दिलाया गया। बात ही उसने ऐसे कर दी तभी क्रोध आया, तो क्या करे? बाबा ने कहते मेरे को नहीं आया लेकिन दूसरा दिलाता है। बहुत मजे की बातें करते हैं, कहते हैं क्या फिर और क्या बोला बाबा को? कहते हैं बाबा आप भी उस समय होते तो आपको भी क्रोध आ जाता।
तो बाप दादा क्या कहेंगे, क्या कहेंगे बच्चों को? बाप दादा भी कहते अच्छा अच्छा तुमको माफ कर दिया, लेकिन आगे फिर नहीं करना, माफ कर दिया, चलो आज तक, आगे से ध्यान रखना, अलर्ट हो जाओ, अटेंशन रखना। अब शिवरात्रि का अर्थ ही है, रात्रि क्यों बोला? अंधकार मिटाए प्रकाश लाने वाली रात्रि। कलयुगी अंधकार मिटा करके सतयुगी प्रकाश लाने वाली रात्रि, माना मास्टर ज्ञान सूर्य प्रकट होना, यही तो है शिवरात्रि। आप भी मास्टर ज्ञान सूर्य बन विश्व में अंधकार को मिटाए रोशनी देने वाले हो, जैसा बाप वैसे बच्चे। जो विश्व को रोशनी देने वाला है वो स्वयं क्या होगा? जो विश्व को रोशनी देने वाला है वो स्वयं क्या होगा? स्वयं अंधकार में तो नहीं होगा ना। जैसे दीपक जलाते हैं छोटा छोटा, दीपक के माफिक तो नहीं हो, दीपक के नीचे अंधियारा होता है, नहीं, दीपक के तले अंधियारा होता ही है, ऊपर रोशनी होती है। तो आप मास्टर ज्ञान के सूर्य हो, दीपक नहीं हो, आप ज्ञान के मास्टर सूर्य हो। तो मास्टर ज्ञान सूर्य स्वयं भी प्रकाश रूप है, लाइट माइट रूप है, और दूसरों को भी लाइट माइट देने वाला है। जहां सदा रोशनी होती है वहां अंधकार का सवाल ही नहीं, अंधकार वहां हो ही नहीं सकता। तो संपूर्ण पवित्रता अर्थात रोशनी, तो ये लाइट नहीं, ये संपूर्ण पवित्रता की रोशनी, प्रेम की रोशनी, शांति की रोशनी। तो अंधकार मिटाने वाली आत्माओं के पास अंधकार रह ही नहीं सकता। रह सकता है? आ सकता है? पूछ रहे बाबा, चलो रहे नहीं, चलो अंधकार रहे नहीं, लेकिन आकर चला जाए, ये हो सकता है? अगर किसी भी विकार का अंश है तो उसको रोशनी कहेंगे या अंधकार कहेंगे? क्या कहेंगे? अगर अंश भी है अंधकार ही कहेंगे ना। अंधकार खत्म हो गया, हो गया ना, तो शिवरात्रि का चित्र भी दिखाते हो ना, उसमें क्या दिखाते हो?
शिवरात्रि के चित्र में क्या दिखाते हो? अंधकार भाग रहा है कि थोड़ा थोड़ा रह गया। तो इस शिवरात्रि पर विशेष क्या करेंगे? तैयारी करा रहे बाबा इस शिवरात्रि की, क्या करेंगे? कुछ करेंगे या सिर्फ झंडा लहराएंगे? क्या करेंगे इस बारी शिवरात्रि पर? <laughs> बाबा कहते हैं कल झंडा लहरा देंगे, बस होगी शिवरात्रि। जैसे जैसे सदा प्रतिज्ञा करते हो कि हम ये नहीं करेंगे, ये नहीं करेंगे, और फिर करेंगे भी, ऐसे तो नहीं। पहले भी सुनाया है कि प्रतिज्ञा का अर्थ ही है, क्या होती प्रतिज्ञा? क्या होती प्रतिज्ञा? कि जान भी चली जाए लेकिन प्रतिज्ञा ना जाए, प्राण जाए पर वचन न जाए। मतलब कुछ भी त्याग करना पड़े, कुछ भी सुनना पड़े, लेकिन प्रतिज्ञा ना जाए। ऐसे नहीं जब कोई समस्या नहीं तब तो प्रतिज्ञा ठीक है, ऐसे नहीं है। ऐसी प्रतिज्ञा हमारी पक्की है जी, है ना, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आई, प्रतिज्ञा तो पक्की है। अगर कोई समस्या आ गई तो समस्या शक्तिशाली हो जाए और प्रतिज्ञा उसके आगे कमजोर हो जाए, इसको प्रतिज्ञा नहीं कहा जाता। वचन अर्थात वचन अर्थात वचन, वचन अर्थात वचन। तो ऐसे प्रतिज्ञा मन से करें, कहने से नहीं। ऊपर से क्या दिया आज से मैंने प्रतिज्ञा नहीं, दिल आपका बोले, अंदर विचारों में प्रे कि मैंने प्रतिज्ञा की है। कहने से करने वाले उस समय तो शक्तिशाली संकल्प करते हो, करते हैं ना उस समय तो, आज के बाद बाबा कुछ नहीं होगा पक्का। कहने से करने वाले में शक्ति तो रहती है, लेकिन सर्व शक्तियां नहीं रहती। जब मन से प्रतिज्ञा करते हो और किससे प्रतिज्ञा की? मन में प्रतिज्ञा तो कर ली, किससे की? बाप से। तो बाप से मन से प्रतिज्ञा करना अर्थात मन को मन मना भव भी बनाना, और मन मना भव का मंत्र सदा किसी भी परिस्थिति में यंत्र बन जाता है। सुना?
जब आप मन बना, कोई भी बात आई उस समय उस बात को ना देखो, उस विकार को ना देखो, उस कमी को ना देखो, उस समय उड़ जाओ यहाँ से, परम धाम चले जाओ बाबा के पास। उस समय बाबा से शक्ति लेनी शुरू कर दो, तो वो यंत्र बन जाएगा आपको बचाने का। तभी कहते हैं ना कोई प्रॉब्लम है ना, उस प्रॉब्लम के बारे में ना सोचो, उस समय बाबा के पास पहुंच जाओ, वो प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व हो जाएगी। लेकिन मन से करने से ये होगा, चाहत भी हो ना आपकी पक्की दिल से, दिखावे की ना हो, ठीक है, लेकिन मन से करने से ये होगा, मन में आए कि मुझे ये करना ही नहीं है। अगर मन में ये संकल्प होता है कि चलो कोशिश करेंगे, करना तो है ही, बनना तो है ही, ऐसे नहीं करेंगे तो क्या होगा, क्या करेंगे, इसलिए कर लो। इसको कहा जाएगा थोड़ी थोड़ी मजबूरी, करना तो पड़ेगा ही, क्या करें, मजबूरी है, इसे मजबूरी कहेंगे। जो मन से करने वाला होगा वो ये नहीं सोचेगा कि करना ही पड़ेगा, वो ये सोचेगा कि बाबा ने कहा और ये तो हुआ ही पड़ा है। क्योंकि जब बाबा मुरली में कहता है कोई बात, खाली वो बोल नहीं होते, उन बोल में शक्ति भी होती है। इसलिए जो बाबा ने कहा है ये तो हुआ ही पड़ा है। तो निश्चय और सफलता में निश्चित होगा, निश्चय बाबा पर और मेरी सफलता में निश्चित होगा। तो यह है फर्स्ट नंबर की प्रतिज्ञा। सेकंड नंबर की प्रतिज्ञा है बनना तो है, करना तो है ही, पर पता नहीं कब हो जाए। ये तो तो करना अर्थात अर्थात तोता हो गया ना, तोता हो गया ना। तो बाप दादा के पास हर एक ने, हर एक ने, सुनो ध्यान से, इतनी कितनी बार प्रतिज्ञा की है, कितनी बार प्रतिज्ञा की है आज तक, कितनी बारी प्रतिज्ञा की है, वो सारा बाबा का फाइल है हर एक ही, अब हर एक ही अलग अलग फाइल बना रखी बाबा ने। फाइल बहुत बड़े हो गए हैं, अभी फाइल नहीं भरना है, फाइनल करना है। दोबारा दोबारा प्रतिज्ञा कर दो नहीं, अब सारी प्रतिज्ञा की फाइल फाइल फाइनल करो।
जब कोई बाप दादा को कहते हैं कि प्रतिज्ञा की चिटकी लिखाए कि बाबा लिखाओ आप, प्रतिज्ञा है, तो बाप दादा के सामने सारी फाइल आ जाती है। इतनी बार तुम्हारे को तुम्हारे से प्रतिज्ञा कराई लिखाई है, सारी फाइल आ जाती है। अभी भी ऐसे करेंगे, फाइनल में कागज़ ऐड करेंगे कि फाइनल प्रतिज्ञा करेंगे? कागज़ पर लिखने से तो वो प्रतिज्ञा नहीं है, अंदर दिल आपका महसूस करे वाकई यार गलती मेरे से बार बार हो रही है, अब मुझे अशोभा गलती करनी है, ये मुझे नहीं करनी चाहिए, है ना। जब दिल आपका गवाही देगा ना, तब वो आगे ठीक होएगा, वो तब बाबा की मदद मिलती है। अब प्रतिज्ञा क्यों कमज़ोर होती है? बाबा ने बताया प्रतिज्ञा कमज़ोर होने का एक ही कारण बाप दादा ने देखा, एक ही कारण बाप दादा ने देखा। वो एक शब्द भिन्न भिन्न रॉयल रूप में आता है और कमज़ोर करता है। वो एक ही शब्द क्या है? बॉडी कॉन्शियस का मैं, मैं आत्मा हूं ये नहीं, बॉडी कॉन्शियस का मैं। और ये मैं शब्द ही धोखा देता है। मैं ये समझता हूँ, मैं ही ये कर सकता हूँ, मैंने जो कहा वही ठीक है, मैंने जो सोचा वही ठीक है। तो भिन्न भिन्न रॉयल रूप में ये मैंपन प्रतिज्ञा को कमज़ोर करता है। आखिर कमज़ोर होकर के, कमज़ोर होते होते क्या होता है, दिल शिकस्त के शब्द सोचते हैं, मैं इतना सहन नहीं कर सकता, अपने को इतना एकदम निर्माण कर दूं, डाउन टू अर्थ हो जाऊं, इतना नहीं कर सकता, इतनी समस्याएं पार नहीं कर सकते, मुश्किल है। ये मैंपन कमज़ोर करता है। बॉडी कॉन्शियस का मैंपन जो है ये कमज़ोर लगता है हमारे को, ले मैंने कह दिया जो मर्जी कह दिया वो हो गया, हो गया, नहीं, ये आपको अंदर से कमज़ोर करता है। बहुत अच्छे रॉयल रूप है। अपनी लाइफ में देखो, यही मैंपन संस्कार के रूप में जो कहाँ आता है, ये जो मैंपन है कहाँ कहाँ आता है? ये कभी संस्कार के रूप में, कभी स्वभाव के रूप में, कभी भाव के रूप में, कभी भावना के रूप में, कभी बोल के रूप में, कभी संबंध संपर्क के रूप में, और बहुत मीठे रूप में आता है। नहीं, शिवरात्रि पर ये मैं मैं की बलि चढ़ती है। शिवरात्रि में क्या करते हैं? ये मैं मैं की बलि चढ़ती है। और भगत, भगत बेचारे हैं। भगत के बाबा क्या कहते हैं? बेचारे हैं ये। तो भगत बेचारों ने तो बकरी मैं मैं करती है ना, बकरी के मैं मैं करने वाले को बलि चढ़ाया। जो बकरी मैं मैं करे उसी को बकरी चढ़ा, बलि बलि चढ़ा दिया। लेकिन है ये मैं मैं, इसकी बलि चढ़ाओ। उस बकरे की बलि से कुछ नहीं होने वाला। जो मैं मैं करते हैं ना, ईगो दिखाते हैं अपनी, इसकी बलि चढ़ाओ। अब यादगार तो आप लोगों का और रूप में मना ही रहे हैं। बलि चढ़ चुके हैं या अभी थोड़ी मैंपन की बलि रखी हुई है? क्या रिजल्ट है पूछ रहे बाबा, क्या रिजल्ट है? प्रतिज्ञा करनी है तो संपूर्ण प्रतिज्ञा करो। जब बाप से प्यार है, प्यार में तो सब पास है, बाबा से प्यार सबको है ना, सब पास है, गुड। कोई कहेगा बाप से पचहत्तर परसेंट प्यार है, पचासी परसेंट प्यार है, प्यार के लिए सब क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? पचहत्तर परसेंट है कि पचास परसेंट है? क्या कहेंगे? सौ प्रतिशत से भी ज्यादा प्यार है, ये सब कहते ही है। तो बाप भी कहते हैं कि सभी प्यार करने वाले हैं और इसमें पास है, क्योंकि प्यार में त्याग क्या चीज़ है? जब प्यार है वहाँ त्याग क्या चीज़ है? माँ बच्चे के लिए दस बार रात को उठेगी, लगता नहीं उठी मैं, त्याग क्या फर्क पड़ा उसको, है ना? ऐसी बात का तो प्रतिज्ञा मन से करो और दृढ़ करो। बार बार अपने आप को चेक करो कि प्रतिज्ञा पावरफुल है या परीक्षा पावरफुल है। कोई ना कोई परीक्षा प्रतिज्ञा को कमजोर कर ही देती है, है? बात आई बस गई, बात प्रतिज्ञा गई। तो डबल विदेशी तो वायदा करने में होशियार है ना, तोड़ने में नहीं, जोड़ने में होशियार हो। तो बाप दादा सभी डबल विदेशी बच्चों का भाग्य देखकर हर्षित होते हैं। बाबा हमेशा खुश रहता है उनका भाग्य देख करके। बाप को पहचान लिया, यही सबसे बड़े से बड़ी कमाल की है। बाबा को पहचान लिया, यही तो सबसे बड़ी बड़ी कमाल की है। दूसरी कमाल, विदेशियों ने बाबा को भगवान को पहचान लिया। दूसरी कमाल, वैरायटी वृक्ष की डालियां होते हुए भी एक बाप के चंदन के वृक्ष की डालियां बन गई। नहीं, पहले अलग अलग वृक्ष की डालियां एक अलग थी, अभी चंदन का वृक्ष में खुशबू देने लगे सबको, आपसे सबको खुशबू आती है। तो अब एक ही वृक्ष की डालियां हो, भिन्नता में एकता लाई। देश भिन्न भिन्न है, भाषा भिन्न भिन्न है, कल्चर भिन्न भिन्न है, लेकिन आप लोगों ने भिन्नता को एकता में लाया है ना। अभी सबका कल्चर कौन सा है? सबका ब्राह्मण कल्चर है कि मैं पंजाब, हमारे पंजाब में ऐसा होता है, हमारे हरियाणा में ऐसा होता है, हमारे ऐसा होता है, ऐसा तो नहीं है। कौन सा कल्चर हमारा? ब्राह्मण कल्चर। ये कभी नहीं कहना कि हमारा विदेश का कल्चर ऐसे कहता है, या भारतवासी कहे कि हमारे भारत का कल्चर ऐसा होता है। तो बाबा ने कहा कल्चर ना भारत का ना विदेश का, कौन सा कल्चर? ब्राह्मण कल्चर। तो भिन्नता में एकता, यही तो कमाल है। और कमाल क्या की है? और कमाल क्या की? ये तो भिन्नता थी अलग अलग, एक हो गए, ब्राह्मण कल्चर बन गया। दूसरा, बाप के बने तो सब प्रकार की अलग अलग रस्म रिवाज, दिनचर्या आदि सब मिलाकर एक कर दी। चाहे अमेरिका में हो, चाहे लंदन में हो, कहीं भी हो, लेकिन ब्राह्मणों की दिनचर्या एक ही है या अलग है? विदेश की दिनचर्या अलग हो, भारत की अलग हो ही नहीं। सबकी एक है ना, सबकी एक है। तो ये भिन्नता का त्याग, यही तो कमाल है। समझा क्या क्या कमाल किया है? जैसे आप बाप के लिए गाते हो ना कि बाबा आपने कमाल कर दी, गीत ना हमारा, बाबा आपने कमाल कर दी। समझा क्या कमाल की बाबा ने, क्या कमाल की? जैसे आप बाप के लिए गाते हो ना कि बाबा आपने कमाल कर दी, बाप फिर गाते हैं बच्चों ने कमाल कर दी। क्या कमाल की बच्चों ने? तो बाप दादा देख देख के हर्षित होते हैं, बाप हर्षित होते हैं और बच्चे खुशी में नाचते हैं। तो सेवा भी चारों ओर विदेश की, देश की सुनते ही रहते हैं ना, आज यहाँ सेवा की, आज वहाँ सेवा की। तो दोनों ही सेवा में रेस कर रहे हो। प्रोग्राम सभी अच्छे हुए हैं और आगे भी अच्छे होते रहेंगे। तो ये दृढ़ संकल्प यूज किया, ये दृढ़ संकल्प यूज किया अर्थात सफल किया। अब जितना दृढ़ संकल्प को सफल करते जाएंगे उतनी सहज सफलता अनुभव करते जाएंगे। ठीक है, कैसे होगा? दृढ़ता, संकल्पों में दृढ़ता लानी है। जितनी दृढ़ता लाएंगे उतने सफल हो जाएंगे, है ना, उतने सहज सफलता होगी, अनुभव करते जाएंगे ना। कभी भी ये नहीं सोचो, कभी भी ये नहीं सोचो कि ये कैसे होगा, कैसे की बजाय सोचो कि ये ऐसे होगा। क्या क्वेश्चन नहीं करना किसी बात के लिए, ये ऐसे होगा। तो संगम पर विशेष वरदान ही है। <clears throat> संगम पर वरदान क्या हमारा? असंभव को संभव करना। इम्पॉसिबल शब्द हमारे पास कोई रहता ही नहीं है। इम्पॉसिबल को पॉसिबल करना। तो कैसे शब्द आ ही नहीं सकता, ये होना चाहिए नहीं। निश्चय रख कर चलो कि ये तो हुआ ही पड़ा है। बाबा ने कहा ना, सोचो ये तो हुआ ही पड़ा है, सिर्फ प्रैक्टिकल में लाना है, ये रिपीट होना है। बना हुआ है, बना हुआ है, बने हुए को बनाना अर्थात रिपीट करना। ड्रामा तो बना हुआ ना, रिपीट तो करना है। इसको कहा जाता है सहज सफलता का आधार, दृढ़ संकल्प के खजाने को सफल करो। समझा क्या होगा, कैसे होगा? नहीं समझा क्या होगा, कैसे होगा, ये नहीं चाहिए बाबा को। होगा और सहज होगा। संकल्प की हलचल है तो वो सफलता को हलचल में ले आएगी। ठीक है, संकल्पों में अगर फ्लक्चुएशन है ना तो भी वो आपको सफलता जब उनमें भी हलचल में ले आएगी। अच्छा अच्छा, चारों ओर के सदा उत्सव मनाने वाले, सदा उमंग उत्साह से उड़ने वाले, सदा संपूर्ण प्रतिज्ञा के पात्र अधिकारी आत्माएं, सदा असंभव को सहज संभव करने वाले, सदा हर प्रकार की परीक्षा को कमजोर कर प्रतिज्ञा को पावरफुल बनाने वाले, सदा बाप के प्यार के रिटर्न में कुछ भी त्याग करने की हिम्मत वाले, ऐसे ऐसे त्रिमूर्ति शिव बाप के जन्म साथी यानी ब्राह्मण आत्माओं को अलौकिक जन्मदिन की याद, प्यार और मुबारक हो। तो बाप दादा की विशेष श्रेष्ठ आत्माओं को नमस्ते। तो हम बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो वरदान सुनेंगे, ज्ञान, गुण और शक्तियों रूपी खजाने द्वारा संपन्नता और संतुष्टता का अनुभव करने वाले संपत्तिवान भव। हम कौन है? संपत्तिवान, सबसे वेल्दी। ठीक है। बाबा ने कहा जिन बच्चों के पास ज्ञान, गुण और शक्तियों का खजाना है, सबके पास ज्ञान भी है, गुण भी है, शक्ति भी है, वो वे सदा संपन्न अर्थात संतुष्ट रहते ही हैं। उनके पास अप्राप्ति का नाम निशान नहीं रहता। हद के इच्छाओं की अविद्या हो जाती है। वो दाता होते हैं। हद की दुनिया में किसी प्रकार की किसी व्यक्ति या वस्तु से के बारे में कोई इच्छा नहीं होती, वही फिर दाता होते हैं। उनके पास हद की इच्छा व हद की प्राप्ति की उत्पत्ति नहीं होती। मेरे लिए हो, मेरे लिए हो, ऐसा नहीं होता। वो कभी मांगने वाले मंगता नहीं बन सकते। दाता के बच्चे दाता ये मंगता नहीं बन सकते। ऐसे सदा संपन्न और संतुष्ट बच्चों को ही कहा जाता है संपत्तिवान। स्लोगन है, क्या करना इसके लिए? मोहब्बत में सदा लवलीन रहो, लव में लीन रहो, मोहब्बत में सदा लवलीन रहो तो मेहनत का अनुभव नहीं होगा। मेहनत क्यों लगती है? क्योंकि हम अकेले होते हैं। जब बाबा के लव में लीन हो जाएंगे, बिल्कुल बाबा के साथ चलेंगे, फिर मेहनत थोड़ी लगेगी। बाबा उसको मनोरंजन बना देता है और मनोरंजन का तो फिर प्रॉब्लम होती नहीं है। अच्छा, सूचना आज की है, आज इंटरनेशनल योग दिवस तीसरा रविवार है। शाम को साढ़े छः बजे से।